प्यारे बच्चों, जय हिंद। तो बिना समय गंवाए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। इसमें gk, gs और science के बारे में क्वेश्चंस करते हैं। तो क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, किस वर्ष में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा? तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध कब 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 लड़ा। तो एक तो 1947 में, उसके बाद दूसरा युद्ध लड़ा 1965 में, उसके बाद तीसरा युद्ध लड़ा 1971 में, और उसके बाद चौथा युद्ध भारत का हुआ है 1999 में। ठीक है, तो अब इससे आपको इस प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा, यानी किस वर्ष में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा? तो 1950 में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा। तो इसका ऑप्शन वन जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। भारतीय संघ में कितने राज्य हैं? तो वर्तमान में भारतीय संघ में 28 राज्य हैं और इसकी डिटेल आप इस तरह से समझ लीजिए कि 5 अगस्त 2019 को संसद में जो प्रस्ताव पारित हुआ वो 31 अक्टूबर 2019 को लागू हो गया था। और इसमें क्या किया था कि भाजपा सरकार ने 370 आर्टिकल को हटाते हुए जम्मू और कश्मीर से राज्य का दर्शा दर्जा वापस लेकर के उसको दो हिस्सों में बांटने का फैसला किया था। अब जम्मू और कश्मीर एक अलग राज्य नहीं रहा, बल्कि उसके दो केंद्र शासित प्रदेश बन चुके हैं। एक तो बन गया है जम्मू और कश्मीर और दूसरा बन गया है लद्दाख। ठीक है, तो इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी पूर्ण राज्य को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। इससे पहले गोवा के साथ इसका उल्टा हुआ था, यानी एक केंद्र शासित प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो ये जानकारी आपको जरूरी है। तो 19 यानी ये जो 2019 है, इसके बाद में अब कितने रह गए? 28 रह गए। इससे पहले कितने थे? 29 थे। तो अब 28 राज्य रह गए और इनकी डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है। और 8 केंद्र शासित प्रदेश यानी यूनियन टेरिटरीज हैं, तो इनकी भी डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है, तो वो आप देख सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। नेक्स्ट question क्या है? देखिए इसमें कह रहा है वो कि किस अधिनियम ने भारत के राज्यों और क्षेत्रों की सीमाओं को व्यापक रूप से बदलकर भाषाई रेखाओं के साथ उन्हें संगठित कर दिया? तो इसका ऑप्शन 4 जो है करेक्ट आंसर है। क्या? राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। इसमें क्या है, 2016-17 में विजय हजारे ट्रॉफी, जो कि रणजी ट्रॉफी के नाम से भी जानी जाती है, किसने जीती? तो 2016-17 की बात कर रहा है कि दो, 2016-17 में ये ट्रॉफी किसने जीती थी? तो 2016-17 में तो ये ट्रॉफी तमिलनाडु ने जीती थी, लेकिन उसका और आगे की डिटेल हम जान लें, यानी 2016-17 में तमिलनाडु ने जीती थी और 2017-18 में कर्नाटका ने जीती थी, 2018-19 में मुंबई ने जीती थी और 2019-20 में कर्नाटका ने जीती थी। और सबसे ज़्यादा जो रणजी ट्रॉफी जीतने वाला तमिलनाडु है, ठीक है, उसको 5 बार ये ट्रॉफी का विजेता रहा है। लेकिन 2019-20 का कर्नाटका है और 2020-21 का और आप अपडेट कर लेना, तो इस तरह से आपकी general knowledge पूरी अपडेट होती जाएगी धीरे धीरे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो इसका आंसर क्या हो गया? तमिलनाडु। ठीक है, इसका आंसर क्या हो गया? तमिलनाडु हो गया। ठीक है, अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो इसमें क्या है, अठारह में निम्नलिखित में से कौन से संगठन का आरंभ ज्योतिराव फुले ने किया था? तो किस संगठन का आरंभ किया था? तो इन्होंने सत्य शोधक शोधक समाज, सत्य शोधक समाज इसका जो है आरंभ किया था, ठीक है। तो ये जो है ज्योतिबा फुले ने 24 सितंबर 1873 को सत्य शोधक समाज की स्थापना की और फुले उसके प्रथम अध्यक्ष व कोषाध्यक्ष बने थे। इस समाज का मुख्य उद्देश्य शूद्रों और अतिशूद्रों को शोषण से मुक्ति दिलाना था, ये इसका प्रमुख उद्देश्य था। तो इसका ऑप्शन क्या हो गया? सत्य शोधक समाज, ऑप्शन वन हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। सो नेक्स्ट question क्या है? नेक्स्ट question है निम्नलिखित में से किस सुपर कंप्यूटर को भारत में प्रथम विकसित किया गया पहले, ठीक है। तो इसमें क्या रहा है कि डेवलप कब हुआ, फर्स्ट सुपर कंप्यूटर भारत में कौन सा हुआ? तो फर्स्ट सुपर कंप्यूटर जो है वो परम 8000, परम 8000 यानी ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। निम्नलिखित जिलों में से कौन सा अफीम उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो अफीम उत्पादन के लिए मंदसौर जाना जाता है। मंदसौर जिला जो मध्य प्रदेश का है वो अफीम उत्पादन के लिए जाना जाता है, ठीक है, मध्य प्रदेश का, करेक्ट। तो इसके बाद में नेक्स्ट question करते हैं। सो नेक्स्ट question है, इसमें से गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश कौन सा था? तो गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश पुर्तगाल था। और इसका थोड़ा और अपन हिस्ट्री देख लें तो इसमें देखिए कि पुर्तगाल, पुर्तगाल 1510 में, पुर्तगाली कब है? 1510 में भारत में आए थे और वह यहाँ पर आने वाले पहले यूरोपीय शासक थे। और वहीं 1961 में वह भारत छोड़ने वाले अंतिम यूरोपीय शासक थे। तो ये भी आप नोट कर लें। तो इसमें जो है ए, क्या question का आंसर हो गया कि इसमें से गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश कौन सा था? पुर्तगाल था। तो इसका ऑप्शन थ्री जो है करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। प्राचीन समय में इनमें से कौन सा शहर प्रयाग के नाम से जाना जाता था? तो देखिए प्रयाग के नाम से कौन सा जाना जाता था? इलाहाबाद। लेकिन अब इलाहाबाद का नाम ही प्रयागराज हो गया है। अब इलाहाबाद का नाम प्रयागराज हो गया है। तो इसको ये अपन और नोट कर लें कि सन 1500 की शताब्दी में मुस्लिम राजा द्वारा इस शहर का नाम प्रयागराज से बदल करके इलाहाबाद किया गया था, जिसे अक्टूबर 2018 में तत्कालीन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अभी हैं वर्तमान में, तो उन्होंने 2018 में इसको वापस इसका नाम इलाहाबाद का नाम बदल करके प्रयागराज कर दिया। तो हिंदू मान्यता के अनुसार यहाँ सृष्टिकर्ता ब्रह्मा ने सृष्टि कार्य पूर्ण होने के बाद प्रथम यज्ञ किया था, ठीक है। तो अब इसका question इस तरह से आ सकता है कि इलाहाबाद का अब वर्तमान में क्या नाम है? तो इलाहाबाद का वर्तमान में नाम प्रयागराज है। वैसे इस question के हिसाब से इसका ऑप्शन फोर जो है करेक्ट आंसर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या है? बाण सागर बांध किसके नाम के ऊपर रखा गया है? नाम के नाम इसके ऊपर रखा गया है। किनके ऊपर रखा गया? तो बाण सागर का नाम जो है वो बाणभट्ट, बाणभट्ट एक कवि थे संस्कृत के, तो उनके नाम से इसका बाण सागर नाम रखा गया है। ठीक है, इसकी और जानकारी के लिए हम ये देख सकते हैं कि बाण सागर या बाण सागर बांध मध्य प्रदेश राज्य के शहडोल जिले में देवलौंद नाम, नामक स्थान पर निर्मित अंतर्राज्यीय बहुउद्देशीय बृहद नदी घाटी परियोजना है। यह बांध मध्य प्रदेश में सोन नदी यानी सोनभद्र शिला नदी पर बनाया गया है और देवलौंद रीवा से लगभग चौवन किलोमीटर दूर है। कितना जो दूर है? 54 किलोमीटर दूर है ये रीवा से, ठीक है। तो रीवा शहडोल मार्ग पर स्थित है और इस बांध की ऊंचाई जो है सड़सठ मीटर है। वैसे इसमें question में सिर्फ यही पूछा गया था कि बाण सागर बांध किस के नाम के ऊपर रखा गया, तो बाण सागर बाणभट्ट के नाम पर, यानी ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट question करते हैं। मध्य प्रदेश के प्रथम उच्च न्यायालय का पहला मुख्य न्यायाधीश कौन था? तो इसके जो प्रथम, जो पहला मुख्य न्यायाधीश का नाम था एम हिदायतुल्लाह। तो एम हिदायतुल्लाह यानी ये न्यायमूर्ति या एम हिदायतुल्लाह, ये ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर है। और वैसे अगर question यूं पूछा जाता है कि वर्तमान में, यानी वर्तमान में मतलब बीस, दो हज़ार इक्कीस में, तो 2021 में न्यायमूर्ति मोहम्मद रफ़ीक ने जो है मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के 26वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली थी, ठीक है। तो 26 में मुख्य न्यायाधीश कौन? मोहम्मद रफ़ीक। तो ये 2021 में बने हैं। और इसमें पूछा है सिर्फ कि मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय का पहला मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो पहले मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह थे। तो इसका ऑप्शन थ्री जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो देखिए इस question में पूछा गया है उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के दौरान वित्त मंत्री कौन थे? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में वित्त मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह थे। कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, जो बाद में प्रधानमंत्री भी रहे। दस साल उनने प्रधानमंत्री के रूप में कार्यकाल पूरा किया, ठीक है। तो इस तरह से, और ये जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह 22 मई 2004 से 26 मई 2014 तक भारत के प्रधानमंत्री भी रहे हैं और मनमोहन सिंह जी देश के प्रथम सिख प्रधानमंत्री थे, ठीक है। इसमें चाहें तो एक चीज़ और अपन नोट कर लें कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और उसके बाद में ये चौदह में प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, और पंद्रह में प्रधानमंत्री अभी नरेंद्र मोदी, जो वर्तमान में अभी हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। तो इस तरह से, और वैसे इस question में सिर्फ इतना ही पूछा गया था तो उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के दौरान वित्त मंत्री कौन थे, तो उस समय पे वित्त मंत्री जो थे वो मनमोहन सिंह थे, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या कह रहा है? नेक्स्ट question कह रहा है कि रज, राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? तो राजतरंगिणी के लेखक जो है वो कल्हण थे। और इसकी और अधिक जानकारी के लिए हम ये देख सकते हैं कि राजतरंगिणी कल्हण द्वारा रचित एक संस्कृत ग्रंथ है। क्या है? एक संस्कृत ग्रंथ है। राजतरंगिणी का शाब्दिक अर्थ राजाओं की नदी, जिसका भावार्थ है राजाओं का इतिहास या समय प्रवाह। यह कविता के रूप में है। इसमें कश्मीर का इतिहास वर्णित है जो महाभारत काल से आरंभ होता है। इसकी रचना काल उन्नीस सौ, ग्यारह सौ सैंतालीस से लेकर के ग्यारह सौ उनचास तक बताया जाता है। इस पुस्तक के अनुसार कश्मीर का नाम कश्यप मेरु था, जो ब्रह्मा के पुत्र ऋषि मरीच के पुत्र थे। तो फिलहाल तो इस question में यह पूछा गया है कि राजतरंगिणी के लेखक कौन थे, तो राजतरंगिणी के लेखक कल्हण थे। तो ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो इसमें क्या है, लोकसभा के बारे में पूछा गया कि लोकसभा का पूरा कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। तो लोकसभा का पूरा कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, ये आप सबको पता होगा। तो इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो इसमें क्या रहा है, फोर्ट विलियम कोलकाता में किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये हुगली नदी के किनारे पर बसा हुआ है। और इसकी और अधिक जानकारी ले लें तो फोर्ट विलियम कोलकाता में हुगली नदी के पूर्वी किनारे पर बसा हुआ एक किला है। क्या है? एक किला है जिसे ब्रिटिश राज के दौरान बनाया, बनवाया गया था। इसे इंग्लैंड के राजा विलियम तृतीय के नाम पर बनवाया गया था, विलियम तृतीय के नाम पर बनवाया गया था। तो ये जो है जानकारी भी आपको मिल गई। और इसमें क्या है, question क्या था कि फोर्ट विलियम कोलकाता में किस हुगली नदी के किनारे पर स्थित है, यानी ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे question की तरफ। सिविल अवज्ञा आंदोलन यानी सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट किसने स्टार्ट किया, किसने शुरू किया था, मतलब वाज स्टार्टेड इन, अच्छा किस सन में स्टार्ट हुआ था ये पूछा है उसमें कि किस सन में स्टार्ट हुआ था। तो ये 1930 में हुआ था स्टार्ट। और इसकी और जानकारी के लिए देखिए सवि सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसको सिविल अवज्ञा आंदोलन को सविनय अवल अवज्ञा आंदोलन भी कहा जाता है। तो ये 12 मार्च 1930 को स्वतंत्रता संग्राम के नेता मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी जी का पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी। इन्होंने नमक पर ब्रिटिश सरकार के एकाधिकार यानी नमक कानून के नाम से जो जाना जाता है के विरोध में समुद्र के किनारे एक उग्र मार्च शुरू किया था। और कब किया था? 1930 में किया था। तो इस प्रश्न में सिर्फ इतना पूछा गया है कि सिविल अवज्ञा आंदोलन शुरू कब किया गया था, तो 1930 में, यानी ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट question करते हैं, सिखों के नौवें गुरु थे। तो अब सिखों के दसों गुरुओं के बारे में जान लेते हैं अपन, ठीक है। और वैसे नौवें गुरु तो गुरु तेग बहादुर थे। नौवें गुरु क्या थे? गुरु तेग बहादुर थे। लेकिन पूरे गुरुओं के बारे में अगर हम जानकारी लेना चाहें तो इस तरह से देखिए, इसके जो प्रथम गुरु थे गुरु नानक देव जी, जो सिख धर्म के प्रवर्तक माने जाते हैं। और इन्होंने 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर में तलवंडी नामक स्थान में इनका जन्म हुआ था। और उसके बाद दूसरे गुरु गुरु अंगद देव जी, उसके बाद में क्रमशः ये गुरु अमरदास, गुरु रामदास जी, गुरु अर्जुन देव जी, गुरु हरगोविंद जी और गुरु हरराय जी, गुरु हरकिशन साहिब जी और गुरु तेग बहादुर जी। और उसके बाद ये दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह हुए, जो कि गुरु तेग बहादुर के ही पुत्र थे, ठीक है। तो ये भी जानकारी आपको पता होनी चाहिए कि इसमें गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें और अंतिम गुरु माने जाते हैं। अगर गुरु दसवां मान लो इसमें नौवें की जगह दसवां पूछा जाए तो आपको गुरु गोविंद सिंह उत्तर देना होगा इसका, ठीक है। और इनका जन्म पटना में हुआ था दसवें गुरु का, और यह जो है नौवें गुरु तेग बहादुर जी के पुत्र थे। तो नौवें गुरु कौन थे? गुरु तेग बहादुर। तो इस प्रश्न में सिर्फ इतना ही पूछा गया है कि सिखों के नौवें गुरु कौन थे, तो नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर थे, ठीक है। ये ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। इंचान एशियाई खेल 2014, इंचान एशियाई खेल 2014 में भारत स्वर्ण पदकों की संख्या कितनी जीती थी, तो कितने स्वर्ण पदक जो है भारत ने इसमें जीते थे, तो इसमें भारत ने 11 स्वर्ण पदक जीते थे, ठीक है। उसके बाद 2018 में भी हुआ है, तो उसकी भी थोड़ी जानकारी ले लें, उसमें हम 15 जीते थे। इसमें तो इंचान का पूछा गया कि इंचान एशियाई खेल 2014 में भारत ने, भारत में स्वर्ण पदकों की संख्या कितनी थी, तो 11 थी, ठीक है। लेकिन और डिटेल जानकारी अगर हम लेते हैं तो देखिए 2014 की पूरी डिटेल जानकारी, इसमें मेजबान देश जापान था, इसमें भारत ने 11 स्वर्ण पदक, 10 रजत पदक और 36 कांस्य पदक, यानी कुल मिलाकर के सत्तावन पदक जीते थे। जबकि 2018 जकार्ता, जो कि इंडोनेशिया में मेजबान देश था इंडोनेशिया इसका, और इसमें भारत ने अच्छा प्रदर्शन किया था, 15 स्वर्ण पदक जीते थे, 24 रजत पदक जीते थे, 30 कांस्य पदक जीते थे और कुल मिलाकर के उनहत्तर इसको पदक मिले थे, ठीक है। तो अगर 18 का पूछा जाता है तो स्वर्ण पदक 15 जीते हैं, और इसमें चूंकि प्रश्न में सिर्फ 2014 का पूछा गया तो इसका ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने? तो उमा भारती के बाद बाबूलाल गौर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है। इस प्रश्न का सवाल का जवाब तो ये हो गया, लेकिन अगर अभी पूछा जाता है कि कमलनाथ के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, तो कमलनाथ के बाद शिवराज सिंह चौहान प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। कमलनाथ के पहले भी शिवराज सिंह चौहान थे और कमलनाथ के बाद भी अभी वर्तमान में शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। तो ये और एक्स्ट्रा जानकारी आपको मिल गई। फिलहाल इस question में सिर्फ इतना पूछा गया था कि उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, तो बाबूलाल गौर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। कब? उमा भारती के बाद। तो इसमें ये जो है ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। देखिए भौगोलिक रूप से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो भौगोलिक रूप से अगर देखा जाए तो गोवा जो है भारत का सबसे छोटा राज्य है। तो इसका ऑप्शन टू जो है करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। अब देखिए यहां पे लिखा हुआ है, इसको समझ लें, एस्ट्रोजन ओवरी और टेस्टोस्टेरोन पूछ रहा है वो कि एस्ट्रोजन जो है हार्मोन, हार्मोन्स हैं ये, तो एस्ट्रोजन अंडाशय में बनता है तो टेस्टेरोन कहाँ बनता है? तो टेस्टे, टेस्टोस्टेरोन, इसको याद करने का तरीका क्या है, देखो इसके नाम में ही लिखा हुआ है टेस्टोस्टेरोन, तो टेस्टेस्ट-, टेस्टोस्टेरोन टेस्टिस में बनता है, वृषण में बनता है। और इसका और डिटेल जानकारी के लिए देख लें, the main hormone secreted by the testis is testosterone and endo एंड्रोजेनिक हार्मोन, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन पुरुष सेक्स हार्मोन है, ठीक है। यह अंडकोश यानी टेस्टिकल या टेस्टिस में बनता है, यह अंडकोश यानी टेस्टिकल या टेस्टिस में बनता है, ठीक है। तो टेस्टिकल और टेस्टिक एक ही बात है, तो टेस्टिकल या टेस्टिस यानी वृषण में बनता है, तो इसका ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो अब नेक्स्ट question क्या कह रहा है कि नरम मिट्टी से निर्मित निपटान योग्य कप कुल्हड़ों को प्रोत्साहित नहीं किया जाता, इसके क्या कारण हो सकता है? तो ये अस्वच्छ होते हैं, बिल्कुल नहीं, अस्वच्छ तो नहीं होते हैं, स्वच्छ होते हैं, क्योंकि इनको गर्म करके बनाया जाता है भट्टी में। और फिर वो कह रहा है ये अनियमनीय पदार्थों से बने होते हैं, नहीं बिल्कुल नहीं, ये मिट्टी से बने होते हैं, ठीक है। और तीसरा वो कह रहा है कि उन्हें बड़े पैमाने पर बनाने से मिट्टी की उर्वरा उपजाऊ परत का नुकसान होता है। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि इसमें अगर हम ज़्यादा मात्रा में मिट्टी के कुल्हड़ बनाएंगे तो उससे मिट्टी के ऊपर की जो परत है वो हमें निकालनी होगी, तो उससे उर्वरा परत का नुकसान होता है। तो ये अप्रोप्रिएट आंसर इसका ऑप्शन थ्री है। और ये जो लिखा है कि चाय का स्वाद अच्छा नहीं रहेगा, नहीं, बिल्कुल गलत है। चाय का बढ़िया स्वाद रहता है, कुल्हड़ में सौंधा स्वाद रहता है, सेंधा स्वाद रहता है ना, अच्छा स्वाद रहता है। तो ये ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्या होगा? ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। उन्हें बड़े पैमाने पर बनाने से मिट्टी की उपजाऊ परत का नुकसान होगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। अब देखिए नेक्स्ट question क्या है, पीलिया एक रोग है, जॉन्डिस। अक्सर आपने देखा होगा कई लोगों को हो जाता है। पीलिया होने की दशा में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो पीलिया होने की दशा में यकृत प्रभावित होता है। और इसकी पहचान कैसे करते हैं वो भी हम समझ लेते हैं, ठीक है। तो इसको जो है पीलिया सीधे लीवर यानी यकृत को प्रभावित करता है, लीवर यानी यकृत को प्रभावित करता है। रक्त में पित्त की मात्रा बढ़ जाने से आंखों के सफेद भाग, आंखों का जो सफेद भाग होता है और त्वचा, इन दोनों में पीलापन आ जाता है, ये इसकी पहचान होती है। और नाखून भी पीले नजर आने लगते हैं, ठीक है, नाखून भी पीले नजर आने लगते हैं, तो ये पीलिया की पहचान है। तो पीलिया होने की, इसमें पूछा गया था कि पीलिया होने की दशा में कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो इसमें लीवर या यकृत यानी ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। अब देखिए नेक्स्ट question में क्या है, निम्नलिखित में से किस एक, किस एक से सुनामी होने की संभावना रहती है? सुनामी होने की किस एक से संभावना रहती है? तो इसमें जो है भूकंप से जो है मुख्य कारण है इसका भूकंप, अधोजल भूकंप। तो ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। फिलहाल इसकी जो है जानकारी थोड़ी और ले लें, ज़्यादा जानकारी ले लें। सुनामी एक जापानी शब्द है जो सु और नामी से मिलकर बना है। सु का मतलब है समुद्र तट और नामी का अर्थ है लहरें। समुद्र के भीतर अचानक जब बड़ी तेज लहरें यानी हलचल होने लगती है तो उससे क्या होता है, उफान उठता है और ऐसी लंबी और बहुत ऊंची लहरों का रेला उठना शुरू हो जाता है जो जबरदस्त आवेग के साथ, बहुत ही वेग के साथ आगे आगे बढ़ता है।
और इन लहरों के रेले को ही सुनामी कहा जाता है। ठीक है, दरअसल समुद्र की लहरें चाँद, सूरज और ग्रहों के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से उठती हैं, लेकिन सुनामी की लहरें इन आम लहरों से बिल्कुल अलग होती हैं। और सुनामी लहरों के पीछे जो मुख्य कारण है, वैसे तो बहुत सारे कई कारण हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा असरदार कारण है भूकंप। तो इसका आंसर क्या हो गया? अधोजल भूकंप, यानी ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर हुआ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। अब देखिए नेक्स्ट question में क्या कह रहा है वो वो कह रहा है अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को कहा जाता है, यानी बेस्ट ट्रीटमेंट की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो बेस्ट ट्रीटमेंट की प्रक्रिया को सीवेज ट्रीटमेंट कहा जाता है। ठीक है, सीवेज ट्रीटमेंट कहा जाता है। वे, देखिए waste water treatment also known as या ऑल्सो कॉल्ड सीवेज ट्रीटमेंट। इसमें रिमूवल ऑफ इंप्योरिटीज करते हैं। ठीक है, अशुद्ध जो जल होता है उससे हम इंप्योरिटीज इससे अलग करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से इसमें पूछा गया है सिर्फ ये कि अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को क्या कहा, को कहा जाता है, तो इसको मल जल शोधन यानी सीवेज ट्रीटमेंट कहा जाता है। तो ऑप्शन चार जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या कह रहा है, देखिए नेक्स्ट question में जब कोई व्यक्ति अत्यधिक खाता है तो क्या होता है, तो उसके ऊतक, उसका, तो उसका ऊतक वसा से भर जाता है। तो इसमें जो बसीय ऊतक होते हैं एडिपोस, इसमें वैसे बसीय का सही समझ जाए आप, इसमें तो question में आंसर छुपा हुआ है। तो एडिपोज टिश्यूज जो होते हैं उनसे भर जाता है। तो इसका ऑप्शन वन करेक्ट होगा, यानी जब कोई व्यक्ति अत्यधिक खाता है तो उसका बसी ऊतक वसा से भर जाता है, बसी ऊतक में वसा भर जाती है ज़्यादा खाता है तो। ठीक है, तो इस तरह से इसका ऑप्शन वन जो है करेक्ट आंसर हुआ। ठीक है, एडिपोज या बसीय। ठीक है, नेक्स्ट question की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट question इसमें रहा कि जब वायु में एल्कोहल दहन करता है, देखिए एल्कोहल जब दहन करता है तो ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है, तो इसमें ऊर्जा जो है उष्मा और उष्मा और प्रकाश के रूप में उत्पन्न होती है। उष्मा और प्रकाश यानी ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, हीट एंड लाइट के रूप में मुक्त होती है। देखिए फिर से पढ़ लेते हैं एक बार, जब वायु में एल्कोहल का दहन करता है, जब वायु में एल्कोहल दहन करता है तो ऊर्जा उष्मा और प्रकाश के रूप में मुक्त होती है। तो ये इसका ऑप्शन वन जो है करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। अब देखिए नेक्स्ट question क्या है, रेगिस्तान के पौधों में जल हानि की दर इसकी उपस्थिति के कारण कम हो जाती है। तो जल हानि की दर कम होती है, एक्चुअली क्यूटिन एक पदार्थ होता है जिसको हम क्यूटिकल, ये जो ऑप्शन सेकंड है क्यूटिकल, ये ही इसका करेक्ट ऑप्शन है। और इसका थोड़ा सा जानकारी और ले लेते हैं कि जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं उनमें थिक लेयर होती है क्यूटिन की, कहाँ, एपिडर्मिस के ऊपर। ठीक है, क्यूटिन की थिक लेयर होती है जिसको ही हम क्यूटिकल कहते हैं, क्यूटिकल कहते हैं। और ये क्यूटिकल क्या है, प्रोटेक्टिव होती है और इसमें वैक्स यानी मोम जैसा वो होता है, हाई हाइड्रोफोबिक वैक्सी कवरिंग होती है इसमें। ठीक है, और ये जो है क्या करता है, पानी के, पानी का जो हानि है मतलब वाटर लॉस को कम करता है यानी मिनिमाइज करता है। तो इसमें जल हानि की दर को ये इसकी उपस्थिति के कारण, किसकी उपस्थिति, क्यूटिकल की उपस्थिति के कारण इसमें क्या होता है, जल हानि की दर इससे कम हो जाती है रेगिस्तान के पौधों में, ठीक है, डेजर्ट प्लांट्स जो होते हैं तो उनमें कम हो जाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या है, नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र के रिएक्टर में ऊर्जा निम्न प्रक्रिया के माध्यम से उत्पन्न होती है। तो इसमें न्यूक्लियर रिएक्टर में जो होती है, न्यूक्लियर पावर स्टेशन जो होते हैं, एनर्जी जहाँ पे उत्पन्न करते हैं, reactor of nuclear power station, तो यहाँ पे जो प्रोड्यूस होती है एनर्जी वो होती है न्यूक्लियर फिजन के कारण, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय विखंडन के कारण होती है, नाभिकीय विखंडन, ठीक है, नाभिकीय विखंडन के कारण होती है। तो इसको भी आप अच्छे से समझ लें। नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र में के रिएक्टर में ऊर्जा निम्न प्रक्रिया के माध्यम से यानी नाभिकीय विखंडन के माध्यम से उत्पन्न होती है। तो इसका आप चाहें तो नाभिकीय विखंडन भी समझ लें कि नाभिकीय विखंडन वह क्रिया है जिसमें कोई भारी नाभिक दो या दो से अधिक भागों में टूट जाता है। जैसे इसमें दिखाया गया है उदाहरण के लिए कि यूरेनियम, ये जो यूरेनियम है बानवे दो सौ पैंतीस, तो ये यूरेनियम को न्यूट्रॉन पे से हिट कराया जाता है तो ये दो भागों में विखंडित हो जाता है, बेरियम और क्रिप्टॉन, और इसमें अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो ये पूरी प्रोसेस है न्यूक्लियर फिजन की। तो इसका आंसर क्या है, न्यूक्लियर फिजन यानी नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। ये तो देखिए सामान्य question है और आप सबको पता होगा, एक किताब पढ़ते समय पुस्तक और आंख के बीच आवश्यक न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? तो आवश्यक न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। देखिए इसमें क्या कह रहा है वो कि मासिस ब्रायोफाइट होते हैं जो इसके द्वारा पहचाने जाते हैं। तो ये जो ब्रायोफाइट है पहचाने जाते हैं प्रभावी गैमेटोफाइटिक प्रावस्था के कारण है, डोमिनेंट गैमेटोफाइटिक जो फेस है उसकी वजह से ये मासिस पहचाने जाते हैं। वैसे इसका डिटेल आप और समझ लें तो और अच्छा होगा, एक आध question इसमें और मिल जाएगा आपको। इन्हें प्रथम स्थलीय पौधा माना गया है, ठीक है। इनका मुख्य पौधा वो क्या होता है, युग्म कोद्भिद यानी गैमेटोफाइट होता है। ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर कहा गया है। जैसे जो जंतु जगत का जो उभयचर है वो है क्या, मेढक वगैरह एम्फीबियंस आते हैं ना, कि वो इसी तरह ब्रायोफाइटा जो है वो पादप जगत का उभयचर यानी एम्फीबियन भी कहा जाता है, क्योंकि यह भूमि पर जीवित रहते हैं, परंतु इनमें जो लैंगिक जनन है, जनन के लिए जल पर निर्भर रहना पड़ता है इनको। लैंगिक जनन के लिए जल पर निर्भर होते हैं, ये रहते भूमि पे हैं लेकिन लैंगिक जनन के लिए जल पर निर्भर रहते हैं। अतः कुछ वैज्ञानिक ब्रायोफाइटा समुदाय को वनस्पति जगत का एम्फीबिया वर्ग भी कहता है, यानी एम्फीबिया वर्ग भी कहते हैं। तो ये जानकारी भी आपको इससे मिल गई होगी। वैसे इसमें सिर्फ इतना पूछा गया कि मासिस ब्रायोफाइट होते हैं जो प्रभावी गैमेटोफाइटिक प्रावस्था के कारण पहचाने जाते हैं। बस ऑप्शन इसका फोर जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया ऑप्शन फोर, ठीक है। उसके बाद में बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। सो नेक्स्ट question ये रहा आपके सामने। देखिए मधुमेह के क्या लक्षण हैं? तो मधुमेह के लक्षण में इन चारों में देखिए ये जो है चारों में ये जो है चौथा वाला लक्षण है, बारंबार पेशाब आना और असामान्य प्यास लगना। बारंबार पेशाब आना और असामान्य प्यास लगना। वैसे इसको और जानकारी के लिए आप इसमें देख लें कि मधुमेह के कारण है या तो अग्न्याशय, मतलब मधुमेह क्यों होता है कि या तो अग्न्याशय पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं करता है। अगर पूछा जाए कि मधुमेह किस कारण से होता है, है तो इंसुलिन की कमी से होता है, ये आप लिख सकते हो उस उत्तर में अगर ऐसा पूछा जाता है तो। तो मधुमेह के कारण या तो इंसुलिन का उत्पादन नहीं करता या शरीर की कोशिकाएं इंसुलिन को ठीक से जवाब नहीं करती। तो इस तरह की कंडीशन में मधुमेह होता है। और मधुमेह के लक्षण में देखिए यहाँ पे इतने सारे लक्षण हैं और इनमें से सिर्फ ये लिखा हुआ है पेशाब अधिक बार आना, यानी बारंबार पेशाब, ठीक है। दूसरा लिखा है अत्यधिक प्यास लगना, तो असामान्य प्यास भी अत्यधिक प्यास होती है। तो इसमें ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ये मधुमेह के लक्षण लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन फोर जो है करेक्ट आंसर हुआ। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या है? चंद्रमा की सतह के गहरे गड्ढे। तो चंद्रमा पे जब चंद्रमा किन्हीं और ग्रहों से टकराता है तो वहां पे गहरे गड्ढे बन जाते हैं जिनको हम कहते हैं क्रेटर्स। क्या कहते हैं? क्रेटर्स कहते हैं। तो यहाँ पे क्रेटर्स यानी ये वाले, और इसकी और जानकारी के लिए हम ऐसे समझ लें कि उल्का पिंड, क्षुद्र ग्रह और धूमकेतु जब एकदम सीधे जाकर चांद की सतह पर टकराते हैं तब जो गड्ढे बनते हैं उन्हें वर्टिकल क्रेटर या सीधा गहरा गड्ढा कहते हैं। तो ये क्रेटर्स होते हैं। क्या होते हैं? चंद्रमा की सतह पर जो गहरे गड्ढे होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? क्रेटर्स बोलते हैं। यानी ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। एक पुष्प जिसमें नर तथा मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं, तो जिसमें दोनों प्रजनन अंग होते हैं वो होता है उभयलिंगी पुष्प। उसको क्या बोलते हैं? बाइसेक्सुअल फ्लावर। इसमें दोनों ही होते हैं। वैसे भी बाय मतलब दोनों, सेक्सुअल फ्लावर मतलब इसमें दोनों पार्ट्स हों, उभयलिंगी पुष्प। इसके नाम से ही पता चल रहा है कि एक पुष्प जिसमें नर तथा मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं उसको हम कहते हैं उभयलिंगी पुष्प यानी बाइसेक्सुअल फ्लावर। तो ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। नेक्स्ट question क्या है? निम्न में से एक आपदा प्राकृतिक आपदा नहीं है। अब देखिए इनमें से पहचानना है कि कौन सी प्रा-, प्राकृतिक आपदा नहीं है। तो देखिए पहचानते हैं। देखिए पहले देखें अपन शहरीकरण के लिए वनोन्मूलन, ये तो क्या है, प्रा, प्राकृतिक आपदा नहीं है। तो ये प्राकृतिक तो नहीं है, क्योंकि शहरीकरण क्या होता है, वनोन्मूलन मतलब अर्बनाइजेशन, जब हमें शहरीकरण करना होता है तो हम जंगलों को काट देते हैं, वहाँ डिफॉरेस्टेशन कर देते हैं, तो ये कोई प्राकृतिक नहीं है, ये तो मैन मेड है, हम लोग करते हैं इसको, ठीक है। तो यही आंसर होगा इसका। और वैसे और बाकी देख लेते हैं अपन, तो प्राकृतिक आपदा देखिए ड्रॉट या सूखा, ये प्राकृतिक आपदा है। अर्थक्वेक यानी भूकंप, ये भी प्राकृतिक आपदा है। और बाढ़ यानी फ्लड, ये भी प्राकृतिक आपदा है। तो प्राकृतिक आपदा सिर्फ ऑप्शन वन नहीं है, यानी ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें पूछा गया है कि निम्न में से एक आपदा प्राकृतिक आपदा नहीं है। तो डिफॉरेस्टेशन ऑफ अर्बनाइजेशन यानी शहरीकरण के लिए वनोन्मूलन, तो इसका ये ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। तो I think कि आपको ये क्लास बहुत पसंद आई होगी और इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Please like, subscribe and share. Thank you, thank you very much.